कल की क्लास में बच्चों हमने prashnavali 7.1 का बेसिक खत्म कर लिया था, ठीक है, और आज हम क्वेश्चन solve करेंगे, ठीक। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, संलग्न चित्र में चतुर्भुज ए बी सी डी में, ठीक है, ये एक चतुर्भुज बना है ए बी सी और डी, ठीक है, जिसमें ए सी बराबर बी डी। देखिए ये ए सी जो है बी डी के क्या है, बराबर, ये दोनों रेखाएं क्या हैं, आपस में दोनों भुजाएं बराबर है, ठीक है। और रेखाखंड ए बी कोण ए को समद्विभाजित करता है। ये जो ए बी है इस कोण को, इस पूरे कोण को क्या करता है, दो बराबर भागों में क्या करता है, बांटता है, ठीक है। अब आगे देखिए, कहा दर्शाइए कि त्रिभुज A B C, A B C सर्वांगसम है त्रिभुज ए बी डी के, ए बी डी, ठीक है। ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या हैं, सर्वांगसम है। और हमने आपको सर्वांगसमता का नियम बताया था कि एक दूसरा त्रिभुज पहले त्रिभुज के ऊपर रख दिया जाए या पहला त्रिभुज दूसरे त्रिभुज के ऊपर रख दिया जाए तो पूरी तरह से सारी भुजाओं को ढक ले, ठीक है। तो चलिए आगे देखिए और क्या कहा गया है, बीसी और बीडी के बारे में आप क्या कह सकते हैं, बीसी और बीडी के बारे में आप क्या कह सकते हैं, ये हमें करना, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हमें क्या करना, जिसे हमें सर्वांगसम दिखाना है उनके हम नाम लिख लेंगे, ठीक है, ठीक है। तो चलिए लिखते हैं हल, किन्हें सर्वांगसम दिखाना है, त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी व त्रिभुज ए बी डी, ठीक है, ए बी डी में। अब देखिए हमें क्या करना है, हम यहाँ से दिखाएंगे जो दिया हुआ है। देखिए दिया है ए सी बराबर ए डी, तो लिखेंगे ए सी बराबर ए डी। ये क्यों है, क्योंकि ये दिया है, यहाँ पर स्पष्टीकरण भी हम क्या है साथ में लिखते चलेंगे, ठीक है, दिया है। और देखिए कोण सी ए बी और बी ए डी, ये दोनों कोण आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। इसे हम लिख लेंगे कोण सी ए बी, सी ए बी बराबर कोण बी ए डी, कोण बी ए डी, ठीक है। ये बराबर क्यों है, क्योंकि यहाँ पर कहा गया है ए बी कोण ए को समद्विभाजित करता है, ठीक है। तो लिखेंगे ए बी भुजा कोण ए को समद्विभाजित, समद्विभाजित करता है, ठीक है, करता है, इसलिए दोनों कोण आपस में क्या है, बराबर है। और एक बात हमने आपको बताया था, जब हमें कभी भी त्रिभुजों को सर्वांगसम करना है उसके लिए हमें तीन भाग अगर बराबर हो जाते हैं तो वह त्रिभुज क्या हो जाता है, सर्वांगसम हो जाता है, और उसके अन्य भाग जो भी होते हैं वो अपने आप आपस में बराबर हो जाते हैं, ठीक है। जिसमें हमने कहा था आपको दो भाग दिए होंगे जो आपस में बराबर होंगे, देखिए दोनों बराबर हैं, और तीसरा भाग हमें खुद ढूंढना होगा, ठीक। तो देखिए आप गौर से अगर यहाँ पर देखेंगे तो ए बी सी में जो ए बी है ये क्या है, ये जो ए बी दी हुई है ये A B, A B D में भी आ रही है, मतलब ये दोनों त्रिभुजों में क्या है, कॉमन है, ठीक है, उभयनिष्ठ है। तो हम लिखेंगे ए बी, ए बी बराबर ए बी, क्यों बराबर है, लिखेंगे उभयनिष्ठ है, उभयनिष्ठ है, ठीक है। और अब देखिए ये जो दी हुई है ये क्या है, ये भुजा है, यानी ये साइड है, ये क्या है, ये एंगल है, और ये भी क्या है, ये भी साइड है। तो यहाँ पर देखिए एस ए एस एस लिखेंगे, एस ए एस सर्वांग समता नियम से, नियम से, तो ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या हो जाएंगे, सर्वांगसम हो जाएंगे। त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम त्रिभुज ए बी डी, ठीक है। और इसमें और क्या कहा गया है, कहा गया है कि बी सी और बी डी के बारे में आप क्या कह सकते हैं। तो ये दोनों त्रिभुज, ये दोनों रेखाएं भी आपस में, दोनों भुजाएं भी आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी। तो हम लिखेंगे बी सी बराबर बी डी, क्यों बराबर हुए, सी पी सी टी से, सी पी सी टी से, ठीक है। अब ये सी पी सी टी क्या है, ये हमने आपको बेसिक में बता रखा है, ठीक है। सी पी सी टी ये है कि सर्वांग समता के जो नियम है उस पर, ठीक है। तो अगर आपने बेसिक ना देखा हो तो आप जाकर उसे देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, और आशा करते हैं अब ये क्वेश्चन आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा, ठीक है। चलिए देखिए अब क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो में कहा गया है संलग्न चित्र में एक चित्र दिया हुआ है, ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, ठीक है। ए बी सी और डी ये एक क्या है, चतुर्भुज है, जिसमें ए डी बराबर बी सी, कहाँ है, ए डी और बी सी, ये दोनों भुजाएं जो है आपस में क्या हैं, बराबर हैं, ठीक है। और कोण डी ए बी डी ए बी, कौन सा कोण, ये वाला कोण, ठीक है। और उसके बाद कोण C B A, C B A, ये कोण आपस में क्या है, बराबर है, ठीक है। ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं, ठीक। कहा गया है सिद्ध कीजिए कि, पहला नंबर है, इसमें कहा गया है सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज A B D, A B D और सर्वांगसम है त्रिभुज B A C, B A C, ठीक है। किसकी बात हुई है, देखिए इस त्रिभुज की बात हुई है, इसमें हम बना रहे हैं, ठीक है, इस त्रिभुज की बात हो रही है और एक इस त्रिभुज की बात हो रही, ये वाले त्रिभुज की। इसको हम थोड़ा सा क्या करते हैं, डार्क कर देते हैं ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। इस त्रिभुज की बात हो रही, इन दो त्रिभुजों की बात हो रही है, ठीक है। अब देखिए और कहा गया है बी डी बराबर ए सी, जो बी डी है, जो बी डी है वो ए सी के क्या होगी, बराबर होगी। और कहा गया कोण A B D, A B D मतलब कौन सा कोण, ये वाला कोण, ये इतना कोण, इतना कोण जो है किसके बराबर होगा, B A C, B A C मतलब ये वाला कोण। ये दोनों कोण आपस में क्या है, बराबर सिद्ध करने हैं, ठीक है। और अगर हम इन दोनों त्रिभुजों को, एक त्रिभुज ये और एक ये त्रिभुज, अगर हम सर्वांगसम सिद्ध कर लेते हैं तो बाकी जितने भी भाग होते हैं वो सब आपस में क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले जो सर्वांगसम सिद्ध करना है उसे हम लिख लेते हैं, ठीक है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो त्रिभुज A B D, A B D व त्रिभुज ए बी ए सी, इसको थोड़ा ध्यान से लिखेंगे, ठीक है, बी ए सी में। तो चलिए अब देखिए जो दिया है उसे हम लिख लेंगे, ए डी, ए डी बराबर बी सी, ये क्या है, दिया है, लिख देंगे, ठीक है, दिया है। और क्या दिया हुआ है, कोण डी ए बी बराबर कोण सी बी ए, ठीक है, ये भी क्या है, दिया है, दिया है। अब देखिए हमने आपको बताया था दो भाग तो दिए होंगे आपको बराबर, तीसरा भाग आपको ढूंढना होगा, ठीक है। चित्र में और इसमें देखिए कोई ना कोई ऐसी होगी जो आपस में बराबर होगी, ठीक है। तो देखिए त्रिभुज को देखिए बी डी ए, इसके बाद ए बी सी, इसे देखिए इस समय को आप देखिए, ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा कन पे डाल रही है। अब देखो साफ साफ दो दिख रहा है, एक त्रिभुज दिख रहा है, दूसरा ये दिख रहा है। और आप देखिए इस त्रिभुज में जो ये भुजा है, ये वाला, ये ए बी भुजा इस त्रिभुज में भी देखो आ रही है, और बी देखिए ए बी सी इस त्रिभुज में भी आ रही है। इसका मतलब जो भुजा है, जो ए बी भुजा है वो ए बी भुजा क्या हो जाएगी, बराबर। क्यों बराबर होगी, ये उभयनिष्ठ है। क्या है, उभयनिष्ठ मतलब कॉमन है दोनों त्रिभुजों में, उभयनिष्ठ, ठीक है। तो जैसे ही हमने आपको बताया था, जैसे ही किसी दो त्रिभुजों के तीन भाग आपस में बराबर हो जाते हैं वो त्रिभुज क्या हो जाते हैं, सर्वांगसम हो जाते हैं। तो लिखेंगे, अब यहाँ पर देखिए ये क्या है, ये साइड है, भुजा है, ये क्या है, एंगल है, और ये क्या है, ये भी क्या है, साइड है। तो एस ए एस, कौन सा, एस ए एस सर्वांग समता नियम से, एस ए एस सर्वांग समता नियम से, ठीक है, नियम से ये दोनों क्या हो जाएंगे, सर्वांगसम हो जाएंगे। त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम त्रिभुज बी ए सी, ठीक है। और जैसे ये सर्वांगसम हो जाते हैं तो ये हमारा पहला नंबर क्वेश्चन क्या हो जाता है, सॉल्व हो जाता है, ठीक है। अब देखिए दूसरा नंबर, जो दूसरा नंबर दिया है वो बी डी बराबर ए सी दिया है, तो हम बी डी बराबर ए सी लिख सकते हैं कि नहीं, बी डी बराबर ए सी कौन सी है, बी डी और ए सी, ये आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। क्यों बराबर होंगे, सी पी सी टी से, सी पी सी टी से, ठीक है। क्योंकि हमने आपको बताया है जब कभी त्रिभुज सर्वांगसम हो जाते हैं तो उनके सभी भाग आपस में संगत जो भाग होते हैं आपस में क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका दूसरा भी क्वेश्चन हो गया। अब देखिए तीसरा, तीसरा क्या लिखा हुआ है, कोण ए बी डी, कोण ए बी डी बराबर होगा कोण बी ए सी की, ठीक है। कौन कौन सा कोण, ए बी डी, कौन सा, ए बी डी मतलब ये वाला कोण, ठीक है, ये वाला कोण, और उसके बाद B A C, B A C ये वाला कोण, ये दोनों कोण आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। क्यों बराबर होंगे, सी पी सी टी से, ठीक है। तो आपके तीनों पार्ट में जो भी क्वेश्चन थे वो सॉल्व हो गए, ठीक है, जो सिद्ध करना था। अब देखिए हमने आपको इसको बहुत ही बेहतरीन कायदे समझाया है, और अगर आपको समझ में आया हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, ठीक।
अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर तीन क्या लिखा है, संलग्न चित्र में रेखा खंड ए बी पर ए डी और बी सी दो बराबर लंब रेखा खंड हैं। ठीक है, ए बी पर देखिए ये क्या है, ए बी, ए बी पर दो बराबर हैं, ये, ये जो लंब पड़े हैं कौन कौन से, ए डी, ये है ए डी, इस रेखा पर ये ए डी जो है लंब है। ठीक है, लंब होने का मतलब है यहाँ पर बनने वाले जो कोण हैं वो कितने हैं, 19 डिग्री। ठीक है, और उसके बाद बी सी, ये बी सी भी ए बी पर लंब है, तो यहाँ पर बने कितना, 19 डिग्री। ठीक है, तो वो भी क्या है, दो बराबर लंब रेखाखंड है। कौन से, ये ए डी और बी सी, ये आपस में क्या है, बराबर हैं। तो कहा गया है कि दर्शाइए कि, दर्शाइए कि सी डी, ये जो सी और डी की जो रेखा है ए बी को दो, ए बी को समद्विभाजित करती है, मतलब कि ए ओ और बी ओ इन्हें आपस में क्या करती है, समद्विभाजित, मतलब दोनों को बराबर भागों में काटती है। ठीक है, तो हम अगर इन दो त्रिभुजों को क्या कर देते हैं, सर्वांगसम सिद्ध कर देते हैं, तो इनकी जो संगत भुजाएं हैं वो आपस में क्या हो जाएंगी, बराबर हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए देखिए हम क्या करेंगे कि त्रिभुज ओ बी सी और त्रिभुज ओ ए डी को क्या करेंगे, सर्वांगसम सिद्ध करेंगे। ठीक है, तो चलिए हल करते हैं। हल, त्रिभुज O B C, O B C व त्रिभुज ओ ए डी, ओ ए डी में, ठीक है, क्या क्या दिया हुआ पहले देखिए, यहाँ पर दिया कोण बी और कोण ए, जो कोण ए और कोण बी ये आपस में क्या है, बराबर है, कितने हैं, नब्बे अंश। ये क्या है, दिया है, ये दिया है। ठीक है, और कौन, बी सी और डी ए भी बराबर है, लेकिन उसके पहले हम क्या करेंगे, देखिए ये दोनों कोण आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। ठीक है, ये दोनों कोण आपस में क्यों बराबर होंगे, क्योंकि ये शीर्षाभिमुख कोण है। ठीक है, क्या है, शीर्षाभिमुख कोण। कौन कौन से, कोण डी ओ ए, कोण डी ओ ए बराबर कोण बी ओ सी, कोण बी ओ सी क्यों बराबर है, इसको दिखा देंगे शीर्षाभिमुख कोण। ठीक है, शीर्षाभिमुख कोण, हमने इसको पिछली prashnavali में पढ़ा था, ठीक है, कि शीर्षाभिमुख कोण क्या होते हैं। अगर आपने इस बेसिक जो prashnavali 6 थी उसका अगर बेसिक ना पढ़ा हो तो प्लेलिस्ट में वीडियो पड़ी है, आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब देखिए, यहाँ पर हमने दो चीज़ें बराबर कर दी। क्या बराबर कर दी? हमने एंगल बराबर कर दिया और दूसरा एंगल भी बराबर कर दिया। तीसरा कोई भाग एक और मिल जाए, ठीक है, तो ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या हो जाएंगे, सर्वांगसम सिद्ध हो जाएंगे। तो हमें देखिए तीसरा हमें जो है कौन सा मिल रहा है, तीसरा हम यहाँ पर, हम अगर यहाँ पर खोजेंगे तो तीसरा देखिए ये हमें मिल रहा था, यहाँ पर दिया हुआ था बी सी बराबर ए डी, ठीक है। क्या है, बी सी, बी सी बराबर ए डी, ये क्या है, ये दिया है, दिया है। तो ये क्या है, ये साइड है। अब बहुत से बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज होंगे कि हम पहले इस कोण को दिखाए फिर इस कोण को क्यों दिखाए, पहले हमने भुजा क्यों नहीं दिखा दी, है ना। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ये लगातार एंगल है, यहाँ पर देखिए कोई एंगल तो है नहीं और एंगल के बीच में ना तो कोई भुजा है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, पहले एंगल एंगल लिखेंगे। कौन सा, देखिए एक एंगल ये हो गया, एक कोण ये हो गया, एक कोण ये, एक कोण ये, ऐसे ही इधर एक कोण ये है और एक कोण ये है। तो इसलिए कोण जो है वो क्या होने चाहिए, किनारे होने चाहिए और फिर साइड किनारे में है, ठीक है, बीच में साइड नहीं होनी चाहिए। तो अब देखिए, तो अब जैसे ही हमारे तीनों भाग जो है बराबर हो जाते हैं, अगर किसी भी त्रिभुज के, किसी भी दो त्रिभुज के तीन भाग बराबर हो जाते हैं तो हम कह सकते हैं कि वह त्रिभुज क्या है, आपस में सर्वांगसम है और उसे ब-, उसके बचे हुए शेष भाग वो भी क्या हो जाएंगे, आपस में बराबर हो जाएंगे, ठीक है। तो लिखेंगे ए ए एस सर्वांग समता से, सर्वांग समता से, सर्वांग समता नियम से, ठीक है, सर्वांग समता नियम से। अगर आप लोगों ने इन तीनों नियम, हमने पांच नियम बताए हैं, अगर आपने ना देखा हो तो आप दे सक-, देख सकते हैं, ठीक है, इसका बेसिक। तो लिख सकते हैं कि त्रिभुज कौन-कौन से, ओ बी सी सर्वांगसम हो जाएंगे ओ ए डी के, ठीक है। और जैसे ही सर्वांगसम हो गए तो हम कह सकते हैं कि ओ ए और ओ बी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। और हमने देखिए यहाँ पर हमने लिखा नहीं था तो हम यहाँ पर देखिए लिखने के लिए हम भूल गए हैं, ठीक है। तो इसको आप लिख सकते हैं कि क्या सिद्ध करना था हमको, ठीक है। तो सिद्ध करना है। इसे आप लिख सकते हैं कि क्या सिद्ध करना था, ओ ए बराबर ओ बी, ठीक है, ये आप लिख देना। तो लिख देंगे ओ ए बराबर ओ बी। बल्कि हमने आपको बता दिया था कि हम अगर ओ ए और ओ बी सिद्ध करना है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम दिखाना होगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, सिद्ध हुआ। तो हम लिख देंगे सिद्ध हुआ, ठीक है, सिद्ध हुआ। इस तरह से आपके क्वेश्चन नंबर एक, दो और तीन क्या हुए, कंप्लीट हुए, ठीक है। और बाकी के जो क्वेश्चन बचे हुए हैं वो आने वाली क्लास में सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आशा करते हैं बच्चों आज की क्लास बहुत ही इंटरेस्टिंग लगी होगी, ठीक है। और अगर आपको आज के सारे क्वेश्चन पूरी तरह से समझ में आए हों तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।